दे एस्टो एंसेंट्स जैसा कि आप चानते हैं कि कॉरोना की वज़े से हमारी स्टडीज को इंटरप्ट होगे, रिक्जाम्स बगरा भी नहीं हो पाए इसलिए गॉर्णिट ने विकॉम फर्स्ट इयर को सेकंड यर में प्रमोट करने का डिसिजन दिया सबी क्लासे सेकंड इयर से थर्ड इयर में और फर्स इयर से सेकंड इयर में इसी तरह से प्रमोट होई और उसके बाद ऑनलाइन एजुकेशन का सिस्टा शुरू हुआ इसके अंतरगत हमने वर्टसम के मार्जम से आपको मैसेजज किये आपको सब इडिया, स्प्रिटी बगरा सब महुया करवाए यह सब साधन आपको उपलब्द करवाए ताकि आपके पढ़ाई को किसी भी तरह की शती ना पहुंचे डिरेक्ट फॉनौन कॉल्स भी किये, पेरेंट से ने बत किये, घ्रिटं से इडिरेक्ट मेसेज भी किये आपके जो भी फ्रॉल्म से उनको शॉर्ख करने की पुरी पुरी कोशिश की इसमें सारे स्टाफ्ने आपका भुर्पूर सयोग दिया आशा करता हूँ कि जो आपने अब तक हमारा सहयोग किया है और वो हमने आपका सहयोग किया है वो सब इसी तरह चलता रहे और हमारी जो मुहीम है यह सक्सेस्फूर रहे अब मैं आपको यह बता दूँ कुछ स्टूरेंट्स का कहना है कि वर्टसप और जो PPDM, PDF का मार्थम है वो तो काफी convenient है लेकिन E-lectures वगरा data connectivity वगरा काफी issues आते हैं तो मैं यह बता दूँ कि situation को हमें adopt भी करना है और adapt भी करना है हमें सबी तरह के मार्थम को धिरे धिरे अपनाना है जो भी आपके समझे हैं उनका निराकर्ण हम धिरे-धिरे करेंगे पर आपको भी इसमें पूरी तरह से सही होग करना पड़ेगा अब काफी पेरेंट्स का और स्टूरेंट्स का कहना है कि जो syllabus है या books जो उन्हें पढ़नी है second year में वो कौनसी है और किस तर किस पढ़नी है इसके वारे में आपको PDFPT के मार्दिन से मैंने पहले ही बता दिया लेकिन फिर से एक्स वीडियो के मार्दिन से की revision भी कर लेते हैं यह become second year के लिए तो यूसफुल है कि उन्हें क्या पढ़ना और कौनसी books है और जो मैंने अब तक वीडियो बताएं हैं आपको उसको कैसे इससे connect करें लेकिन become final year का भी इसमें revision हो जाएगा तो दोनों classes के लिए ही beneficial है इसके लावा जो और become के एंकम के students है वो भी इससे revise भी कर सकते हैं और सीख भी सकते हैं एक बार ध्यान रखिए कि class specific videos तो डाले जा रहे हैं लेकिन ये interconnected होता है comments सभी चीज़ें इस दूसरे के काम आती है तो आपको ऐसा नहीं सोचना है ये दूसरी class का तो हमारे में कुछ useful नहीं है extra जो भी आपास तकें वो आपके लिए beneficial है पर final year के students हैं वो अपना first year का और second year का भी इसमें revise कर सकते हैं तो देखते हैं वीकॉम second year का परिपाठी क्या है क्या पाठी करम है सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि वीकॉम second year में आपकी जो books लगेंगी वो होंगी money and banking और international trade यानि कि banking बैंकिंग की कुस्तक लगेगी आपके मुद्रा और banking और दूसरी कुस्तक होगी अंतराष्ट्य वैपार मुद्रा और banking के PPD notes वगरा मैंने आपको डाल दिये हैं उसमें हम पढ़ेंगे मुद्रा क्या है मुद्रा की परिभाषा वगरा क्या है क्या monetary standards होते है जुलाई माह में यानि कि फर्स जो आपकी unit है उसके अंदर मुद्रा की परिभाषा आधी का वर्मिन किया गया है यह सब आपको बताया है और inflation वगरा उसके अंदर आता है second unit आगे पढ़ेंगे पहले first unit अच्छे से grip में आपके आने चाहिए first unit को कई बार students जो है ignore कर देते है कि यह theory type ज़्यादा होते है और याद भी कर लेते हैं तो ज़्यादा importance नहीं देते तेकिन videos में में आपको बता चुका हूँ कि कितना important रहता है हर डीटेल को अच्छे से समझना हूँ फिर दोसरी book है international trade अब international trade के बारे में कई videos में टाल जो काऊँ उसकी importance बता चुका हूँ आपको यह बता चुका हूँ कि बाकी chapters जो आपको थोड़े hard लगते हैं उसमें आप अखरा ध्याद देते परस्ट और सेकंड इवन इसकी आपको बहुत simple और easy लगती और कई बार इसकी जो इसका test result है वो भी काफी अच्छा आ रहा है जो जब test result अच्छा आजाता है तो बच्चों में confidence आता है और confidence आना भी चाहिए यही जरूरी है पर मैं यह भी समझना है कि कभी complacent नहीं होना है जितना जादा हम उसको detail में समझे वो अच्छा लेगा तो international trade के अंदर हम उसके advantages पेसे advantages वगरा समझेंगे problem समझेंगे अब problem समझना बहुत जादा important है क्योंकि commerce में हम कोई चीज़ को पढ़ते है हम किसलिए पढ़ते हैं commerce में अंदर वो हम इसलिए पढ़ते हैं ताकि इसको कुछ पायदा उठा सके actually क्या है कई subjects ऐसे होते हैं कि इसमें कांपी कुछ knowledge हम पढ़ लेते हैं ताकि हम इन knowledge हो जाए हम उसको दिखा सके हैं लोगों से चलचा कर सके हैं लेकिन commerce एक ऐसा subject है जिसमें जो commercials होते हैं वो हर चीज को profit or loss यह ज़रूर ध्यान में रखते हैं क्योंकि commerce पढ़ने का जो basic motive है वो है resources को कैसे maximize कि आजा सके limited होती है resources को कैसे maximize कि आजा सके और commerce पढ़ने में दो चीज़ें हम ध्यान में देते हैं पहले तो यह देते हैं कि problem solving जैसे की जाएं पोई problem आती है तो उसका solution ढूणने के लिए basically हम पढ़ते हैं ज्यान का लक्षे क्या है सिर्फ ज्यान को संग्रय नहीं करना होता है बलकि उसको कुछ करना होता है तो problem को समझना तो यह जो first units रहती है money की हो चाए international rate की specifically इसमें हम क्या पढ़ते है problem तो problems क्या क्या है क्यों है कबसे है उसमें क्या क्या बाते हैं क्या क्या theories आई यह अगर आपने अच्छी से grip कर लिया तो आगे वाले chapters आपको अच्छे से समझने हैं तो सबसे पहले problems वगर आपको देखनी है advantages, disadvantages disadvantages की जो theory है उसके problems वगर वो अच्छे से समझने है details में depth है यह इससे बहुत सरे objective question आते हैं और यह देखा गया है कि सबसे पहले simple unit से ही बच्चे कई वर गलत इंसर करके आते हैं competitive exam से में गलत इंसर कर जाते है फिर उसके बात है money तो money के chapter को भी आपको अच्छे समझना है यहां पर कुछ basics हैसे होते हैं जो अच्छे अच्छे नहीं कर पाते हैं और बहुत जो normal बच्चे होते हैं जो थोड़ा से units अच्छे से पढ़ लेते हैं उनको आगे हमेशा एक clarity बनी रहती है तो international trade है money and banking है अंतराश्टे वेपार और mudra और banking दोनों ही कुस्तके हैं आपके काफे काम की हैं क्योंकि commerce में money तो काफे vital रहे गई और अंतराश्टे वेपार engine of growth है आज के टाइम में आपने उस paper वगरा इसके वीडियो डाल दिये इसके वीडियो डाल दिये international trade के advantages, disadvantages वगरा share कर दिये पहले आप वीडियो अच्छे से देख लें advantages, disadvantages, problems वगरा उसके बाद हम उसके फिर आगे बढ़के terms of trade पढ़ेंगे इसके लाब money में money की PPT या PDF में मैंने classification functions वगरा सबके PPT PDF में group में डालता रहा हूं और उसके लाब वीडियो भी आ चुका है तो यह सब चीजें आप आगे पढ़ें और इनको connect किए information देना possible नहीं होता है एक वीडियो के अंदर class में हम एक घंटे की class ले ले लेते हैं तो वह लंबा ना हो जाए वीडियो ज्यादा बड़ा ना हो जाए से इसको short करने के चकर में हम simple रखना चाहते हैं ताकि आपका interest बना रहें बाकि जो उसका elaboration है वो PDF PPT के मादें तो आप दोनों को अच्छे से पढ़ें कोई भी समस्या उसको आप पूछ सकते हैं पहले assessment की result आ गए है और काफी अच्छा आपने परफॉर्म किया है मुझे आशा रहे कि आगे भी आप इसी तरह से परफॉर्म करते रहें और जो भी आपकी problems है वो discuss करते रहें ठीक है और आपको किसी तरह के समस्या होती है YouTube के कमेंट करने के समस्या होती है या फिर आप डिरेक्ली मलग ग्रूप में भी नहीं पूछना चाते हैं तो मैंने पिछले वीडियो में भी बताय था कि आप जो official माध्य में email कर सकते हैं कर सकते हैं किसी तरह का संकोच करने के कोई आप सकता नहीं है तो ऐसे पड़ते रहें धीरे हम भी सीखेंगे हम भी adapt करेंगे आप भी adapt करेंगे धीरे दिये technology भी हमको समझ में आ जाएगी और फिर बहुत जल्द आपकी जब यह समस्या अभान करेटल जाए तो जब जहते ही प्रॉलम हमारी सौल हो जाई करना वापिस regular classes भी चल पड़ेंगे और यह जो हमने नहीं चीज़ें सिखेंगे यह भी आगे दोनों साथ प्रशा चलते रहेंगे टेक्नोलजी का भी उस करेंगे और जो हमारे interaction है जो पहले इतने session में गूपन रहा था वो भी आगे continue करेंगे Thank you